हेलो एवरीवन, जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम। आप सभी बच-, प्यारे बच्चों को कैसे आप सभी? तो गाइज आज की ये वीडियो में बहुत ही इंपॉर्टेंट चीज हम करने वाले हैं। आज की इस वीडियो में मैं आप लोगों को ये बताने वाला हूं कि आपको प्रॉपर नोट्स कैसे बनाने हैं, ठीक है। ऐसा तरीका मैं आप लोगों को बताने वाला हूं जिससे आपका कोई भी कंसेप्ट जो है वो नहीं रहेगा, हर एक चीजें आपकी प्रॉपर तरीके से क्लियर होगी और साथ में आपकी एनसीईआरटी भी कवर हो जाएगी। और साथ में जो लोग हम यहाँ पे यूट्यूब पे आपको करवाते हैं या कहीं भी आप लोग पढ़ रहे हो तो उसके प्रॉपर नोट्स आपको कैसे बनाने हैं ताकि आपको जब रिवाइज आप लोग करो तो कहीं भी दिक्कत ना आए, ठीक है। तो देखिए ध्यान से देखिएगा, मैं इसको दो हिस्सों में डिवाइड करने वाला हूं, ठीक है। इस चीज को हम दो हिस्सों में डिवाइड करने वाले हैं, ध्यान से देखिएगा। देखो आपको क्या करना है, जब भी आप नोट्स बनाओ, जब भी आप नोट्स बनाओ, आपके पास जो भी आपकी नोटबुक है इसके अंदर हमारे ये दो पेज हो गए, ठीक है, एक राइट साइड वाला पेज और एक लेफ्ट वाला पेज, है ना। ऐसे नोटबुक खुलती है। तो यहां से नोट्स बनाने स्टार्ट करने आपको। इस पेज को हमेशा क्या रखना है, खाली रखना है। इस पेज को हमेशा क्या रखना है, खाली रखना है, ठीक है। जो भी चैप्टर है, मान लो आपका एक चैप्टर है कॉम्प्लेक्स नंबर, आप कहीं से भी पढ़ रहे हो, यूट्यूब से पढ़ रहे हो या कोई भी पेड कोर्स से पढ़ रहे हो, आपने क्लास के सारे नोट्स बनाए तो आपको यहां से बनाना स्टार्ट करना है। आपको नोट्स कहां से बनाना स्टार्ट करना है, यहां से बनाना स्टार्ट करना है। और इस पेज को हमेशा क्या रखना है, खाली रखना है। अब इसका काम क्या है वो मैं आपको बताऊंगा। नेक्स्ट जैसे ही पेज आगे पलटोगे, नेक्स्ट फिर आपको राइट साइड वाले पे लिखना है, लेफ्ट वाला फिर आपको खाली छ-, अ, रखना है। इसके ऊपर आपको क्या करना है, इसके ऊपर आपको एनसीईआरटी का काम करना है। देखो क्या होगा कि ऐसा करने से बस इतना ही फर्क पड़ेगा कि जहां आपकी दो नोटबुक लगनी है वहां चार लग जाएगी। कोई बात नहीं है भाई, दो की जगह चार ही सही। अगर मेरा पेपर क्लियर होता है, मेरे कंसेप्ट क्लियर होते हैं, तो मैं पांच भरने दस भरने तक तैयार हूं नोटबुक, मेरा तो पेपर क्लियर होना चाहिए, है। तो आपको क्या करना है, जैसे आपने कॉम्प्लेक्स पढ़ा, जो भी कोर्स से पढ़ा, योद्धा बैच से आप पढ़ रहे हो, यहां से नोट्स बनाए, इसको खाली रखने को इसलिए बोला कि आपको क्या करना है, जो भी एग्जाम्पल, जो भी प्रैक्टिस क्वेश्चन आपको यहां पे करवाए गए, जो चैप्टर है वो आपका चल रहा है, उसके नोट्स आपने इस साइड बनाए। अब आपको एनसीईआरटी में जाना है, किस चैप्टर पे, कॉम्प्लेक्स नंबर चैप्टर पे। और एनसीईआरटी के अंदर जितनी भी प्रॉपर्टी कोई भी पॉइंट लिखा हो, चाहे वो रिमार्क करके लिखा हो, चाहे वो नोट करके लिखा हो, चाहे वो थ्योरम के रूप में लिखा हो, तो जितने भी पॉइंट आपके एनसीईआरटी में लिखे हुए हैं, इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट पॉइंट, वो सारे जो लेफ्ट साइड आपने खाली रखी है वहां पे लिखने हैं, वहां पे लिखने हैं। आपको क्या होगा, ये आपके क्लास के नोट्स हो गए और ये उसी चैप्टर के जो आपने खाली रखी है जगह वहां पे एनसीईआरटी के नोट्स हो गए। ये आपने कोर्स से किए और ये आपने खुद बनाए, तो आपको क्या होगा, इससे बेनिफिट होगा, आपकी एनसीईआरटी भी कवर और आपके पेड कोर्स का भी चैप्टर कवर, दोनों चीजें एक साथ कवर। और जब रिवाइज करोगे आपको पता चल जाएगा ये एनसीईआरटी का है और ये मेरा जो पेड कोर्स में मेरे को करवाया गया। और इससे क्या होगा कि जब आप खाली स्पेस छोड़ोगे, कोई भी एग्जाम्पल आपको क्लास में कराया गया, कोई भी प्रैक्टिस क्वेश्चन आपको क्लास में करवाया गया, उस क्वेश्चन में अगर किसी दूसरे चैप्टर का कंसेप्ट यूज हो रहा है तो आपके पास खाली स्पेस बचा है, उसमें वो कंसेप्ट आप लिख सकते हैं कि इस एग्जाम्पल में यहां पे ये कंसेप्ट लगा है। इससे आपका कंसेप्ट क्लियर होता है, ठीक है। तो इस तरीके से आपको नोट्स बनाने हैं भाई, इस तरीके से नोट्स बनाओगे तो उसमें आपका ही फायदा होगा। आई होप कि मैं जो चीज बता रहा हूं आप लोग समझ पा रहे हैं, ठीक है। तो जो जो बच्चे इस तरीके से काम करेंगे, 100% गारंटी के साथ कहता हूं डबल फायदा है। एनसीईआरटी भी कवर हो रही है और मेरे, अ, कोर्स के, अ, जो है नोट्स वो भी तैयार हो रहे हैं, ठीक है। जिससे हमारे, हमने एनसीईआरटी के अंदर कोई भी इंपॉर्टेंट पॉइंट अगर लिखा है उसने, वो भी सारे मेरे कवर हो गए। ऐसा काम आपको 100% करना है। इसी तरीके से नोट्स बनाने हैं हर चैप्टर के, बस कोई फर्क नहीं पड़ेगा। दो नोटबुक की जगह चार नोटबुक लग जाएगी, उससे कोई फर्क नहीं पड़ता। लास्ट में अगर मेरा पेपर क्लियर होता है तो वो कोई चीज आपको मायने नहीं रखेगी, सिर्फ आपके सीने पे जब वर्दी होगी तो अब आपको वो बिल्कुल भी ऐसे महसूस नहीं होगा कि यार मेरी दो की जगह चार नोटबुक लग गई, <laughs> ऐसा तो कोई नहीं सोचेगा, है ना। तो आई होप कि इस वीडियो से आपको काफी मदद मिली होगी। मिलेंगे हम नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए आप सभी प्यारे बच्चों को जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम। वे, आ, वीडियो को लाइक करना मत भूलना, कमेंट बॉक्स में जय हिंद करना मत भूलना, चैनल पे जो भी है चैनल को, चैनल को सब्सक्राइब कर देना, ठीक है। और ही बेहतरीन बेहतरीन वीडियो लेकर आऊंगा। कमेंट बॉक्स में कमेंट करके जरूर बताना कि आपको नेक्स्ट किस टॉपिक पे वीडियो चाहिए, ठीक है। ओके, तो मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।